हेलो फ्रेंट्स तो आप सभी को सवागत है हमारे चैनल लगनापीडिया पर तो आज इस विडियो ि हम देखने वाले इंटेक्रेशण के standard form के type 3 वाले सम्स तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे standard form type 1 और type 2 के वीडियो अगर नहीं देखे रहेंगे तो प्लीज जाके उन्हें देख लीजे तो उससे क्या होगा आपको ये आज का वीडियो इसली समझ में आएगा तो क्या है standard form के type 3 में यहाँ पे भी आपको यहाँ पे तीन formula दिखाए दे रहे हैं आपको इन्हें by heart करना पड़ेगा और हम solve करेंगे उसके उपर numericals तो चलिए रेखते हम इस सब formula को कैसे याद रख सकते तो हमारे पास तीन formula है under root a square minus x square under root x square plus a square और under root x square minus a square इन तिनों का integration तो सब का start case है x upon 2 x upon 2 x upon 2 then हमें आगे का लिखना है यह जो under root वाला part है वो completely as it is लिखना है यहाँ पे भी same under root x square plus a square as it is आया है यहाँ पे भी same आया then यहाँ पे a square क्या है positive है तो यहाँ पे a square आएगा positive यहाँ a square क्या है positive तो यहाँ पे भी a square आया positive और यहाँ पे a square का value negative है तो यहाँ पे आएगा minus a square then sub a square के upon में 2 a square upon 2 a square upon 2 तो अभी हमने standard form के second type में देखे थे 1 upon under root a square minus x square then 1 upon under root 1 upon under root तो उन तिनों फॉर्मिलों का जो answer था वो हमें यहाँ पे लिखना है तो यहाँ पे कैसे आएगा sin inverse x upon a जो वहाँ पे answer था then second वाले के लिए का log of x plus यह under root वाला part as it is जो हमने last time पे भी वो second type में देखा था then यहाँ पे कैसे log of x plus यह under root वाला part यहाँ पे आएगा return as it is तो हमने तीनों फॉर्मिले देखें कि कैसे याद रखने है हमें क्या करना है सब में लिखना x upon 2 then यह bracket आएगा as it is then a square positive है तो plus a square upon 2 यहाँ पे positive है तो यहाँ पे plus a square upon 2 then यहाँ पे negative है इसके लिए minus a square upon 2 then type 2 वाले फॉर्मिले इसके लिए था sin inverse x upon a इसके लिए है log of x plus यह complete root वाला part root of x square plus a square और इसके लिए भी log of x plus यह complete root वाला part जो है under root x square minus a square और सब में आएगा plus c तो please इन सब फॉर्मिले को बाहर कर लो और अभी हम देखते है इसके उपर sums so हमारा first sum क्या है integration of under root 4x square plus 5 into dx तो हमें इसका integration निकलना है तो हमें यहां से simply क्या पता चलता है कि यहां पर x square है और बाद में a square है तो हम standard form यूज करेंगे x square plus a square लेकिन हमने standard form में देखा था कि x square का coefficient था 1 क्योंकि वहां पर सिर्फ था x square लेकिन यहां पर हमारे पास क्या 4x square तो हम क्या करेंगे यह 4 को common निकलेंगे वह हम common कैसे लेंगे यह 4 root sign के बाहर जला जाएगा तो वह बनेगा 2 तो हम 4 का root आता है 2 इसके लिए 4 बाहर जाने के बाद बनेगा 2 then integration of under root यहां पर सिर्फ बचेगा x square plus यह 5 में तो 4 नहीं है बाहर common लेने के लिए तो यहां पर क्या बनेगा हमने लाश वीडियो में देखा था क्या बनेगा जब यह 4 बाहर जाता है तो इसमें से बाहर निकलने के लिए हम क्या करते हैं इसे पहले लिखते है as it is 5 और जो 4 बाहर गया उसके लिए हम यहां पर divide by 4 लिखते है और into dx तो अभी हम इसे convert करेंगे standard form में तो वो क्या बनेगा is equals to 2 under root यहां पर हम लिखेंगे x square plus root 5 upon 2 इसका square क्योंकि root 5 upon 2 का square बनेगा 5 upon 4 into dx तो अभी यह कौनसे standard form में convert हो गया under root x square plus a square तो हमें बस उसका formula apply करना है तो क्या मिलेगा हमें answer यह 2 बाहर आएगा यहां पर हम बड़ा सा bracket डाल लेते तो हमारा formula क्या था x upon 2 तो यहां पर आएगा x upon 2 then under root जो root वाला part है वो as it is आएगा तो यहां पर आएगा x square plus root 5 upon 2 का square मतलब 5 upon 4 then plus a square upon 2 तो इसका square मतलब यह पूरा term आएगा तो इस square करने के बाद क्या बनेगा 5 upon 4 और upon में 2 है तो इसके upon मैंने यहां पर 2 लिग दिया then log of x plus यह root वाला part तो क्या आएगा x square plus root 5 upon 2 का square यहां पर बनेगा 5 upon 4 तो प्लस c तो हम इससे अभी आगे simplify कर लेते तो यहां पर भी 2 है और यहां पर भी 2 है तो वो दोनों 2 यहां पर common आएगे तो यह 2 upon 2 काट हो जाएगे तो यहां पर क्या बचेगा सिर्फ यह x under root x square plus 5 upon 4 यह वाला 2 भी इसके साथ common जाके काट हुआ तो यहां पर बचेगा 5 upon 4 into log of x plus x square plus 5 upon 4 अब प्लस c तो यह बन गया हमारा final answer तो चलिए रेक्ते हैं अब next sum तो हमारा next sum क्या है integration of under root 4 minus 9x square into dx तो यहां पर हम कौन सा formula उसकरेंगे a square minus x square लेकिन यहां पर भी same है यहां पर हमें x square नहीं दिया है क्या दिया है 9x square तो हम यह 9 को बाहर common निकालेंगे तो यह क्या बनेगा is equal to 9 root sign के बाहर गया तो वो बनेगा 3 then under root यहां पर 4 में 9 common निकालने के लिए नहीं है तो हम क्या करेंगे 4 को as it is लिकेंगे और upon में आएगा जिस पार्ट को हमने common निकाला है तो वो आया है यहां पर 9 तो यहां पर क्या बचेगा x square और into dx यहां पर 9 ही क्यों रखा क्योंकि यह root sign के बाहर नहीं गया अगर root sign के बाहर गया होता तो यह बन जाता 3 तो अंदर ही है इसके लिए हमने लिखा upon में 9 then अभी इसे convert कर लेते है standard form में तो यह बनेगा is equals to 3 यह under root यह 4 upon 9 क्या है 2 upon 3 का square minus x square into dx तो यह कॉंसा standard form हुआ integration of under root a square minus x square तो अभी हम हमारा standard form का formula अपले कर लेते है वो क्या बनेगा 3 as it is आएगा then bracket के अंदर x upon 2 so x upon 2 into यह bracket as it is so 2 upon 3 का square आएगा 4 upon 9 minus x square then plus यहाँ पे आता है a square upon 2 so a square क्या बनेगा हमारा 4 upon 9 क्योंकि यह है हमारा a square so 2 upon 3 का square मतलब 4 upon 9 और upon में 2 इसके लिए मैंने इसके upon में यहाँ पे 2 लिग दिया then sine inverse of x upon a so x और upon में a a क्या हमारा 2 upon 3 so आएगा 2 और upon के upon में जो रहता है उसे हम उपर लेते so वो बनेगा यहाँ पे 3 आएगा तो वो पार्ड बनेगा sine inverse of 3x upon 2 then plus c तो इसे अभी हम simplify कर लेते तो अगर हमने यह 3 को अंदर multiply किया तो क्या बनेगा यह 3x upon 2 under root 4 upon 9 minus x square then plus तो लेत 2 और यह 4 कट हो जाएगा तो यहाँ पे बचेगा 2 then यह 3 अंदर multiply होगा तो क्या बचेगा 6 upon 9 तो उसे हम 3 से डिवाइड करेंगे तो 6 upon 9 बनेगा 2 upon 3 into a sine inverse 3x upon 2 और plus c तो यह बन गया हमारा final answer तो दोस्तों यह बहुत ही simple type है इससे आप easily exam में 2 या फिर 3 marks assure कर सकते हैं तो चलिए रखते हैं इसके उपर next sum तो हमारा third sum क्या है integration of under root x square plus 4x plus 13 into dx तो हम standard form के first type से क्या रखते आ रहे हैं जब भी हमें ऐसे 3 term जिकेंगे तो हम यह first 2 term का use करके तिसरा term find करेंगे जिससे बनेगा perfect square तो यह कैसे होगा तो यहाँ पे जो second term है उसका coefficient क्या है 4 तो हम क्या करेंगे वो 4 को लेंगे उससे हम करेंगे divide by 2 और जो मिलेगा उसका square तो 4 upon 2 बनेगा 2 और 2 का square बनेगा 4 तो अभी हम यह 4 को plus और minus करेंगे तो क्या बनेगा यह आगे under root x square plus 4x हम इसे plus करेंगे और बाद में minus करेंगे और यह plus 13 तो है ही आगे into dx तो इसे अभी हम standard form में convert करते हैं अगर आपको यह adjustment समझ में नहीं आया रहेगा तो हमारे please standard form के first वीडियो में जाके इसे clarify कर दीजिए क्योंकि यह बहुत ही simple step है हमें क्या करना है सिफ यह x का जो coefficient है उसे divide by 2 करना है और उसका square करना है और जो भी part आएगा उसे हमें plus और minus करना है और उसे अभी हम convert करेंगे standard form में वो कैसे होगा under root यह किसका square है तो x का तो उसे हम लिखेंगे x यहाँ पे sign क्या है plus यह हम sign लेंगे और यह क्या है 4 मतलब 2 का square तो हम यहाँ पे लिखेंगे 2 और यह complete चीज का square तो यह part क्या बन गया x plus 2 the whole square और यहाँ पे क्या बचेगा minus 4 plus 13 तो minus 4 plus 13 क्या हुआ plus 9 तो plus 9 मतलब क्या हुआ वो plus 3 का square into dx तो अभी यह standard form में convert हो गया तो अभी हम formula अपलाए करके लिखते है इसका answer तो इस standard form का answer क्या था x upon 2 तो यहाँ पे x क्या है complete bracket x plus 2 तो x plus 2 upon में आएगा 2 then यह complete root वाला part तो वो क्या है x plus 2 the whole square plus 3 square मतलब 9 then a square upon 2 तो a square क्या है 3 square मतलब 9 upon 2 into log of x plus so x क्या है हमारा x plus 2 then plus again यह root वाला complete part तो वो क्या है x plus 2 whole square plus 3 square मतलब 9 और आएगा plus c तो यह बनेगा हमारा final answer तो हमने इसमें क्या किया सिर्फ यह 2 term का use करके यह second term का जो coefficient है 4 उसे divide by 2 किया उसका square किया तो वो मिला हमें 4 तो उसे हमने add किया then minus किया और उससे हमने बनाए as perfect square then हमें directly standard form का formula अपला कर दिया तो चलिए देखते हैं इसके उपर हमारा last sum तो हमारा last sum क्या है integration of under root minus x square plus 8x minus 15 into dx तो हमने जभी type 1 और type 2 देखा था standard forms का तो उसमें हमने ये minus वाला sum देखा था उसमें हम क्या करते हैं minus sign को common निकलते हैं लेकिन हम उसे कैसे common निकलते हैं integration of under root जो हम common निकलते हैं negative sign वो root sign के अंदर ही रहेगा तो ये negative sign आएगा then bracket ये x square minus sign बाहर जाने के करण positive x square बनेगा ये plus 8x क्या बनेगा minus sign बाहर गया तो minus 8x और ये minus 15 यहाँ पर बनेगा plus 15 into dx तो अभी यहाँ पर फिर से क्या बन गया x square और minus 8x plus 15 तो यहाँ पर बन गे 3 terms तो 3 terms आएंगे तो हम क्या करेंगे ये पहले 2 term का use करके हम बनाएंगे perfect square तो उसके लिए हम क्या करते है second term का coefficient लेते है जो है minus 8 उससे हम divide by 2 करेंगे और इस complete चीज़ का square करेंगे तो है बनेगा minus 4 और उसका square बनेगा 16 तो हमें ये 16 add और minus करना है तो वो क्या बनेगा अभी आगे integration of under root ये minus sign common ही है यहाँ पर x square दिन minus 8x plus हम ये 16 करेंगे और minus 16 करेंगे और ये plus 15 पहले से है ही into बनेगा dx तो अभी इससे हम यहाँ पर बनाएंगे perfect square तो वो क्या बनेगा integration of under root यहाँ पर negative sign ये बड़े वाले bracket के अंदर इसके लिए हम लिखेंगे x दिन ये minus sign आएगा दिन ये किसका square है तो 16 का तो इसके लिए यहाँ पर आएगा 4 और ये complete cheese का square तो ये part क्या बन गया x minus 4 the whole square यहाँ पर क्या बचा minus 16 और plus 15 तो minus 16 plus 15 कितना बनेगा minus 1 तो यहाँ पर हम लिखेंगे minus 1 तो 1 क्या हो गया 1 का square ये bracket complete और into dx तो अभी हम इसे convert करते है standard form में वो कैसे करेंगे ये minus sign हम bracket के अंदर लेंगे तो ये बनेगा integration of under root ये minus sign bracket के अंदर लेने के बाद ये minus 16 plus होगा क्योंकि minus into minus बनेगा plus तो ये बनेगा 1 square तो ये minus sign इस plus से multiply करेंगे तो ये बनेगा negative तो ये बनेगा minus bracket के अंदर x minus 4 the whole square into dx तो अभी हमारा ये कौनस standard form आया under root a square minus x square तो उसका अभी हमें बस formula अपले करना है वो क्या आएगा x upon 2 यहाँ पर अपना x क्या है x minus 4 so x minus 4 upon 2 into जो root के अंदर है वो सब as it is आएगा so 1 का square आएगा 1 minus x minus 4 the whole square then plus a square upon 2 तो a square क्या है 1 का square है 1 so 1 upon 2 into sin inverse of x upon a so x क्या है हमारा x minus 4 और उसके upon में 1 तो यह x upon 4 ही जाएगा then plus c तो यह बन गया हमारा final answer तो हमने यह sum में क्या किया यहाँ पे negative sign था इसके लिए हमने negative sign को common लिया लेकिन कहाँ पे common लिया तो root sign के अंदर then यह 3 terms थे इसके लिए हमने यह पहले दो term का यूज़ करके यहाँ पे perfect square बनाया उसके लिए क्या किया? x का coefficient लिया उसको divide by 2 किया और उसका square किया वो बना 16 तो हमने ओ 16 को plus किया then minus किया यह उसे simplify करके हमने standard form में convert किया और standard form में convert करने के बाद हमने just उसका formula apply किया तो इस तरह से हमने standard form के type 3 के सारे sums कवर कर दिये है इसके उपर आपको practice sums मिल जाएंगा description box में और अगर आपको आज के वीडियो में कुछ ज़रा सा भी doubt रहेगा then you can please comment down in the comment section और अगर आपको हमारा वीडियो helpful लगा हो then please इसे like कीजिए subscribe कीजिए हमारे Learnopedia चैनल को और bell icon दबाना मत बुलिए ताकि नया वीडियो आते ही आपको notification मिलता रहेगा and please share this video with your friends